Entertainment भी एक ये काउंटर है जो कि आज फोकस में है। Zee Entertainment पर SEBI के अंतरिम आदेश के बाद अब देखें तो जी और सोनी के Merger को लेकर आई खबरों से Sony Pictures ने एक सफाई दी है। आ, कंपनी क्या कह रही है और आ, क्या कुछ चीज़ें लेटेस्ट डेवलपमेंट Zee Entertainment को लेकर आ रहे हैं, क्योंकि आप देखिए स्टॉक करीब सात परसेंट की तेज़ी दिखा रहा था सुबह, कल एक भारी गिरावट भी का भी शिकार हुआ था और फिर ऊपरी स्तरों से एक बिकवाली हावी होती हुई देखी है। क्या कुछ खबरें हैं Zee Entertainment को लेकर और सोनी क्या सफाई दे रहा है, ये पूरी जानकारी लेकर अब अंकुर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अंकुर बताइए।
जी हाँ, Zee sony merger को लेके जो कई अहम सवाल थे वहाँ पर Sony Entertainment का ज़रूर एक बयान आया है और उन्होंने साफ-साफ कहा है कि हम SEBI का जो इंटरिम ऑर्डर है और उसको काफ़ी सीरियसली लेते हैं। इनफैक्ट जितने भी डेवलपमेंट्स हैं वो उनको मॉनिटर कर रहे हैं। आपको हम याद दिला दें कि SEBI ने एक इंटरिम ऑर्डर जारी किया था सुभाष चंद्रा और पुनीत गोयनका के खिलाफ, जिसमें उनको किसी भी लिस्टेड कंपनी में कोई भी की मैनेजरियल पोजीशन होल्ड करने से रोका गया था। इस ऑर्डर के खिलाफ सुभाष चंद्रा और पुनीत गोयनका कोर्ट चले गए थे, सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल में अपील की थी और जहां पर अभी भी सुनवाई जारी है। जो अगली सुनवाई इस मैटर में है वो मंडे को होनी है, लेकिन अभी तक जो आर्गुमेंट्स हुए हैं वहां पर जी ने अपनी तरफ से यही केस पेश किया है कि SEBI के जो ऑर्डर है वो फैक्चुअली इनकरेक्ट है और साथ ही साथ उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि हमें कोई हियरिंग का मौका नहीं दिया गया और बिना सुने ही इस तरीके का इन्वेस्टिगेटिव ऑर्डर पास कर दिया गया है। अब देखना ये होगा कि इसका जो टोटल फॉल आउट है वो Zee sony merger को लेके कैसा होता है, क्योंकि इस पूरे मामले पे NCLT की फाइनल मोहर बाकी है और वहां पर भी सुनवाई 22 जून को होनी है और साथ ही साथ सैट की भी सुनवाई 22 जून को है। तो अभी तक के जो सोनी का बयान है उसमें उन्होंने साफ तौर पर नहीं बोला है कि वो जी और सोनी Merger को लेके गो अहेड करेंगे या नहीं, लेकिन ये ज़रूर बोला है कि वो उस पर नज़र रखेंगे।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अंकुर ये पूरी जानकारी देने के लिए। पर जैसा कि हम चर्चा कर रहे थे कि Zee Entertainment के स्टॉक में एक प्रॉफिट बुकिंग हावी ज़रूर हुई है। संतोष, चार्ट्स क्या बता रहे हैं, क्योंकि बहुत वॉलेटाइल होता हुआ देखा है जी का स्टॉक। कल एकाएक इसमें सात परसेंट की गिरावट देखी, आज पूरी रिकवरी ज़रूर दिखाया, पर फिर भी ऊपरी स्तरों से एक प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। कैसे देखा जाए Zee Entertainment के स्टॉक को, क्या यहाँ से लेने के मौके बन रहे हैं या फिर इन स्तरों पे थोड़ा सा कॉशियस अप्रोच रखेंगे आप?
यस, सितंबर 2021 में यही करीबन 170 से 180 के लेवल से इसमें हमने बड़ी तेजी देखी थी because of the two reason. एक तो दिग्गज इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला ने चेक इन किया था और इसी समय फिर सोनी और जी के Merger का अनाउंसमेंट हुआ था। स्टॉक वहाँ से चार तीन सौ अस्सी के आसपास गया था, लेकिन उसके बाद से कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली हमको, लेकिन अब फिर से उसी एरिया के आसपास है। तो जब तक 170 के आसपास को होल्ड करता है तब तक एक उम्मीद बनी रहेगी कि स्टॉक में रिकवरी आ सकती है, लेकिन फिर भी ये बाउंस बैक तो करता है लेकिन टिक नहीं पा रहा है। तो इन केस अगर ये 170 को ब्रेक करता है तो मेरी सलाह ये रहेगी कि निकल जाना चाहिए, लेकिन जब तक ये 170 को होल्ड करता है तब तक बने रहिए। ऊपर में जैसे ये 200 के ऊपर निकलेगा तभी इसमें कोई अच्छी तेजी का मूव बनेगा। वो टाइमिंग 170 से 200 रुपए की इस रेंज में ये अटका हुआ है।
ठीक है, Zee Entertainment आ, कल ये शेयर टूटा, आज उसकी रिकवरी हुई, लेकिन आ, सोनी की तरफ से जो स्टेटमेंट आए आ, उसने थोड़ी सी कंफ्यूजन की स्थिति जरूर पैदा की है और ये शेयर अपनी तेजी को गंवाकर अब चार परसेंट ही ऊपर ट्रेड कर रहा है। लेकिन ब्लू डार्ट एक और शेयर जहां।